हेलो, कैसे हैं दोस्तों? आज मैं फिर विष्णुदेव गणित की कक्षाएं लेके उपलब्ध हूं। देखिए, आज जो हम पढ़ने वाले हैं surds के विषय में जो पढ़ रहे थे और उससे रिलेटेड जो आगे चर्चा होने वाली है, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। होता क्या है, अगर आपको ये नहीं पता होगा इस surds के विषय में तो आप उसको छोड़ के आएंगे। सवाल करना है तो इसको जानना बहुत ही जरूरी है। तो आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Surds तो हम पढ़ रहे हैं, लेकिन आज जो पढ़ेंगे वो अभी तक का surds का सबसे इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं, जहां पर कल छोड़े थे उसके आगे स्टार्ट करते हैं। देखिए, surds में हम लोग असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर देख रहे थे, तो वहां पे जो हम स्टार्ट किए थे उसमें हमने घात के जो छोटे बड़े देख रहे थे, तो उसमें हमने बताया कि या तो उनकी कोटि बराबर हो, आर्डर सेम हो, या तो अंदर का नंबर सेम हो। यदि उन दोनों में से कोई भी सेम नहीं होगा तो आपको आर्डर को सेम बनाना होगा। जब आर्डर सेम हो जाएगा, जिसका अंदर की वैल्यू बड़ी होगी वह बड़ा होगा, जिसके अंदर की वैल्यू छोटी होगी वो छोटा होगा। आइए आज उसके आगे स्टार्ट करते हैं। जैसे देखिए, कभी-कभी एग्जाम में इस तरीके से पूछ लिया जाता है, root three plus root five, root six plus root two, इसके अलावा आपसे पूछ लिया जाए रूट सेवन प्लस वन। अब आपसे ये पूछा जाए कि भैया ये बताइए इन तीनों में सबसे छोटा कौन सा है और सबसे बड़ा कौन सा है। तो अब देखिए, आपको सबसे छोटा लिखना है, सबसे छोटा। इसके बाद देखिए सबसे बड़ा लिखना है, या आपसे ये पूछ लिया जाए आरोही क्रम व अवरोही क्रम। तो आप ये समझिए भैया, पहला काम हम ये करेंगे, जो करणी के अंदर की संख्याएं हैं उनको आपस में जोड़ेंगे। जैसे देखिए तीन और पांच को जब ऐड करेंगे तो ये हो गया आठ, यहां छह और दो को ऐड किए तो ये हो गया आठ, यहां सात व एक को ऐड किए तो यहां पर हो गया आठ। तो जब इनको जोड़ने पर ये सब आपस में बराबर आए तो इनके करणी के अंदर की संख्याओं का आपस में गुणा कर लीजिए। जब आपस में गुणा करेंगे तो जिसका गुणनफल बड़ा आएगा वो बड़ा होगा और जिसका गुणनफल छोटा आएगा वो छोटा होगा। पहली बात, जैसे देखिए यहां पंद्रह हो गया, पांच यहां पंद्रह, छह दूनी बारह, सात करने सात, इसका मतलब ये वाला सबसे बड़ा हुआ और आपका ये सबसे छोटा हुआ और ये बीच का हुआ। पहली बात तो ये कि दोनों के अंदर का मल्टीप्लाई कर लीजिए, जिसका गुणनफल बड़ा होगा वो बड़ा होगा, जिसका गुणनफल छोटा होगा वह छोटा होगा। दूसरी बात आप ये कर सकते हैं कि कभी-कभी ऐसा होगा कि इसके अंदर के नंबर्स जो होंगे बड़े देंगे और आपको मल्टीप्लाई करने में दिक्कत हो तो आप ऐसा कर सकते हैं कि दोनों का अंतर निकाल लीजिए, ठीक है। और जहां पे अंतर सबसे कम होगा वो सबसे बड़ा होगा, जहां पर अंतर सबसे ज्यादा होगा वो सबसे छोटा होगा। दो काम करना होगा। अब देखिए यहां पे सबसे छोटी वैल्यू जो होगी वो आपका रूट सेवन प्लस वन का होगा। इसके बाद देखिए सबसे बड़ी वैल्यू जो होगी वो root three plus root five का होगा। बात समझ में आ गई, ठीक है। अब देखिए इस तरह के जब दो दो के उसमें पूछेगा तो आप समझिए दो ही बात देगा, या तो दोनों का योग बराबर देगा या तो दोनों नंबरों का अंतर बराबर देगा। जैसे देखिए प्लस वाले में तो ज्यादातर योग ही देता है, बाकी वैसे आपका अंतर बराबर देगा। अगला देखिए सवाल, तो एक एग्जांपल और देखिए, जैसे देखिए आपको दे दे root nineteen minus root eleven, इसके बाद दे दे root seventeen minus root thirteen, तीसरा आपको दे दे root twenty three minus root नौ, ठीक है। अब देखिए, अब यहां पर देखिए इसमें आपको यह देखना है कौन सा सबसे छोटा है और कौन सा सबसे बड़ा और सबसे बड़ा। देखिए यहां पर ऐसा कर लेते हैं, इसे रूट सेवन कर लेते हैं। यहां पर देखिए, अब यहां अंतर देखिए, यहां पर तीस हो गया, यहां पर भी सॉरी अंतर नहीं योग की बात कर रहे हैं भैया। यहां देखिए उन्नीस ग्यारह तीस, सत्रह तेरह तीस हुआ और तेईस और सात तीस हुआ। तो यहां पर भी देखिए इन दोनों का योग हर जगह बराबर है। जब दोनों का योग बराबर है तो अब देखिए पहले प्लस था तो जहां का अंतर सबसे कम था वो सबसे बड़ा था, ठीक है। जहां का अंतर सबसे कम था वो सबसे बड़ा था, जबकि जब माइनस होगा तो जहां का अंतर आपका सबसे कम होगा वो सबसे छोटा होगा।
ठीक है, यहाँ पे देखिए या तो आप मल्टीप्लाई करें, देखिए यहाँ पे कुछ है नहीं, इसमें अगर हम सबका वर्ग कर दें तो आप ये देख लो कि यहाँ पे ये आ जाएगा 19 plus eleven minus two under root nineteen into under root eleven. तो आप ये देख सकते हो यहां पर 19 और 11 का जो मल्टीपल होगा तो वो देखिए 19 करने 19, 19 करने 19 एक 20, 209 हो गया। अब यहां पर देखिए ये आपका 17 प्लस तेरह हो जाएगा माइनस टू अंडर रूट सत्रह इंटू रूट तेरह हो गया, तो सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह करने सत्रह पाँच बाईस हो गया, रूट ट्वेंटी वन हो गया। इसको जब करेंगे तो ये तेईस प्लस सात हो गया माइनस टू अंडर रूट सात तिरिक इक्कीस हो गया, सात दूनी चौदह, चौदह और दो सोलह हो गया। तो अब आप ये देख लो ये तीस हो गया, यहां भी ये तीस हो गया और यहां पर भी तीस हो गया। तो जिसमें से ज्यादा घटेगा वो छोटा होगा और जिसमें से कम घटेगा वो बड़ा होगा। तो इसका मतलब टू टू सब में हुआ, यहां पर कम घटा, यहां पर जब कम घटेगा तो ये सबसे बड़ा होगा, यहां पर देखिए सबसे ज्यादा घट रहा है तो ये सबसे छोटा होगा। तो वही बात हम कह रहे हैं, अगर या तो ऐसे कर सकते हैं या आप ऐसे कर सकते हैं, उन्नीस ग्यारह का अंतर देख लीजिए तो यहां अंतर आपका आठ का आ गया, और यहां सत्रह तेरह का अंतर देखिए तो अंतर पांच का आ गया, और तेईस और सात का अंतर देखिए यहां पर आपका हो गया तेईस से सात गया, ये हो गया सोलह का अंतर। तो अब देखिए जहां पे अंतर कम होगा वो सब, अब देखिए अंतर यहां पे क्या है, सोलह का अंतर है, तो ये देखिए जहां का अंतर कम है वो सबसे बड़ा हुआ, जबकि यही प्लस में था तो जहां का अंतर ज्यादा था, सॉरी अंतर कम था वो आपका सबसे बड़ा था, जबकि यहां पे अंतर जिसका ज्यादा होगा वो सबसे बड़ा होगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं किसी का भी। तो अब यहां पर आप देख लीजिए कि सबसे छोटा, ये देखिए ये एक मान हो गया, एक मान ये है आपका, एक मान ये, आपको देखने से ही पता चल रहा है कि सबसे बड़ी वैल्यू ये है, यानी कि सबसे बड़ी वैल्यू हो गई सत्रह माइनस रूट थर्टीन, सॉरी ये सबसे सबसे बड़ी यहाँ रूट सत्रह माइनस रूट थर्टीन हो गया, और सबसे छोटा वैल्यू जो हुआ वो आपका, सॉरी ये तेईस का है, तेईस का मान है तेईस माइनस रूट सेवन हो गया, जबकि सबसे छोटी वैल्यू जो होगी वो आपका इसका होगा यहां पर रूट सत्रह माइनस रूट तेरह। बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। यहां पे केवल एक बात ध्यान देना है कि जब भी दोनों का योग बराबर होगा, हम इसको लिख देते हैं, चलिए आइए देखते हैं।
देखिए या तो इस तरीके से होगा जब प्लस साइन हो और जब माइनस साइन हो, दोनों की बात कर रहे हैं। जब दोनों संख्याओं के बीच में प्लस साइन हो या माइनस साइन हो, और देखिए दोनों का योग, योग बराबर हो, ये दोनों के लिए कॉमन बातें हैं। प्लस साइन हो, यहां लिख लीजिए कि दोनों का योग बराबर हो, योग बराबर हो, और एक जगह प्लस साइन हो दूसरी जगह माइनस साइन, योग बराबर होगा तो दोनों का अंतर, दोनों का अंतर जिसका छोटा होगा, दोनों का अंतर जिसका छोटा होगा होगा वह बड़ा होगा। या आप ये कह सकते हैं यहां पर दोनों का अंतर जिसका बड़ा होगा वह बड़ा होगा। देखिए यही बात हमने बताया था कि दोनों का, जैसे वहां पर हमने क्या कहा था, जैसे हमने कहा था root nineteen, root nineteen minus root eleven है, और दूसरा हमने कहा root seventeen minus root thirteen है। अब देखिए इन दोनों में हमें देखना क्या है कि बड़ा कौन सा। देखिए दोनों का योग तीस हो गया, यहां पर भी योग तीस है, तो हमने कहा इन दोनों का अंतर कितना है यहाँ पे तेरह चार सत्रह, और यहां पे जो अंतर है उन्नीस यहां आठ। इसका मतलब जहां पर अंतर ज्यादा होगा वो वाला बड़ा होगा, जहां अंतर कम होगा वो छोटा होगा। यह माइनस में होगा। अगर यही बात हम प्लस में कर दें, जैसे ये प्लस कर दें, तो अब देखिए जहां का अंतर कम होगा, जहां का अंतर आपका कम होगा वो बड़ा हो जाएगा, और जहां का अंतर छोटा बड़ा होगा वो छोटा। अब ये बड़ा हो गया, ये छोटा हो गया, ये दो बातें आपको याद रखनी। अब देखिए एसएससी में इससे रिलेटेड एक सवाल पूछा था, देख एक क्या कईयों सवाल पूछे गए हैं, अक्सर एग्जाम में इससे रिलेटेड सवाल बन ही जाते हैं और पूछ लिए जाते हैं। देखिए उसमें कथन करके दिया था, जैसे वो दो दिया था, एक पहला ये दिया था root eleven plus root seven, और यहां पे दे दिया less than root ten plus root eight, ठीक है। इसके बाद दिया दूसरा वाला, तो आप ये देखिए यहां दिया root seventeen प्लस रूट इलेवन और greater than root fifteen plus root तेरह। अब देखिए ये दिया और पहला ऑप्शन दिया, ऑप्शन ए दिया, उसमें कहा केवल एक, कूट करके सवाल दिया था। अब देखिए बी ऑप्शन दिया तो वहां पे कहा केवल दो, वहां पर कहा केवल दो। तीसरे ऑप्शन में कहा एक व दो दोनों। चौथे ऑप्शन में कहा डी वाले में कहा ना एक और ना ही दो। इसका मतलब उसमें दिया ये था सवाल में कि आप बताइए इसमें से कौन सा सही है, और ये दो पॉइंट करके लिख दिया और चार ऑप्शन दे दिए और आपसे ये पूछा बताइए इसमें से कौन सा सही है। तो अब देखिए बातें वही लागू जो हमने बताया। आप देखो इन दोनों का जो योग है वो 18 है और यहां पर भी योग 18 है, यानी कि अब दोनों तरफ का योग बराबर है। योग बराबर है तो इसका मतलब दोनों के बीच का अंतर जिसका कम होगा वो बड़ा होगा। जैसे देखिए इनका अंतर 4 का है और जबकि इनका अंतर आपका 2 का है, इसका मतलब ये बड़ा है और ये छोटा है, ये लेस देन का साइन लगाया है, इसका मतलब ये वाला तो सही हो गया। अब देखिए पहले में तो ये पता चल गया कि ये वाला बड़ा है ये छोटा है, तो हमने कह दिया ये सही है। दूसरे में देखिए योग आपका 28 है, यहां पर भी योग 28 हो गया, लेकिन यहां अंतर 6 का है, यहां अंतर 2 का है। तो हमने कहा था जब प्लस होगा तो अंतर जिसका छोटा होगा वो बड़ा होगा, इसका मतलब इनका अंतर 2 है तो ये वाला पोर्शन बड़ा है ये वाला छोटा है, लेकिन यहां पे लगा दिया कि ये बड़ा है ये छोटा है, ग्रेटर देन का साइन लगा दिया, इसका मतलब ये गलत है, यानी कि इस ऑप्शन में केवल एक सही है। तो इस तरीके से कूट में करके भी आपको सवाल पूछे जाते हैं। चलिए एक दो सवाल और करते हैं। अब देखिए जैसे चार ऑप्शन दे दे, आपको सवाल दे दे 204 माइनस अंडर रूट एक सौ निन्यानवे, दूसरा ऑप्शन, ऑप्शन क्या करके चार करणी का ऐसे लिख दे, मान लीजिए ये के लिख दिया, दूसरा आपका लिख दे अंडर रूट एक सौ पचासी माइनस अंडर रूट एक सौ अठहत्तर। अब देखिए तीसरा आपको लिख दे 317 अंडर रूट माइनस 310।
इसके बाद चौथा लिख दे 401 माइनस तीन सौ चौरानवे। एक बात देखिए, अब इस इन चारों में आपसे पूछा जाए कि सबसे छोटा क्या है, छोटा और सबसे बड़ा, सबसे बड़ा। तो एक बात समझिए भैया, योग तो बराबर नहीं है, योग बराबर नहीं है तो दोनों का अंतर देख लीजिए। कंडीशन नहीं है, या तो योग बराबर देगा या तो अंतर बराबर देगा, ठीक है। अब यहां पर देख लीजिए अंतर बराबर है, जब अंतर बराबर है तो आप ये देखिए अंतर बराबर है, यहां पे यहां से इसको हटाएंगे सात आएगा, इसमें से इसको हटाए सात, इसमें से इसको हटाए सात, इसमें से इसको हटाए सात। जब अंतर बरा अंतर आपका बराबर आने लगे तो अंतर जब बराबर आ जाए तो अंदर की जिसकी वैल्यू का योग बड़ा होगा वो आपका सबसे छोटा होगा, और जिस जो सबसे छोटा होगा वो सबसे बड़ा होगा। अब देखिए ऐसा क्यों करते हैं, एक धीरे धीरे आप समझने का प्रयास करिए। जैसे आप देखो ए आपका अंडर रूट एक सौ पचासी माइनस अंडर रूट एक सौ अठहत्तर है, तो एक काम करें, अगर इसके कॉन्जुगेट से हम लोग ऊपर नीचे गुणा कर लें, जब ऊपर गुणा करेंगे तो नीचे भी गुणा करना पड़ेगा। बोलो भाई, करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा? अब देखिए ए माइनस बी और ए प्लस बी हो गया। देखिए ये करना नहीं आपको एग्जाम में, बस ए कैसे होता है उसके लिए हम आपको समझा रहे हैं। ए माइनस बी और ए प्लस बी हो गया तो A square minus B square एक सौ पचासी से एक सौ अठहत्तर जाएगा तो ये सात बटे अंडर रूट एक सौ पचासी हो गया प्लस अंडर रूट एक सौ अठहत्तर हो गया, हो गया। अब इसी प्रकार जब दूसरे में ए माइनस बी और इसी के ए प्लस बी से गुणा करेंगे तो दूसरे में आप देखिए ये आपका 204 माइनस एक सौ निन्यानवे बटे आपका आ जाएगा अंडर रूट 204 प्लस अंडर रूट एक सौ निन्यानवे। इसी प्रकार इसमें जब करेंगे तो 317 माइनस 310 हो जाए अपान अंडर रूट 317 प्लस अंडर रूट 310 हो जाएगा। और चौथे में देखिए, चौथे में जब करेंगे तो ये 401 माइनस तीन सौ चौरानवे हो गया बटे अंडर रूट 401 प्लस अंडर रूट तीन सौ चौरानवे। अब देखो ये हो गया। तो अब सीधी सी बात है कि सबका अंश बराबर हो जा रहा है, यहां पर भी सात, यहां सात, यहां सात, यहां सात। तो स्वाभाविक सी बात है जब सबका अंश बराबर हो गया तो जिसमें सबसे बड़ी संख्या से भाग देंगे वो सबसे छोटा होगा, जिसमें सबसे छोटी संख्या से भाग देंगे वो सबसे बड़ा होगा। तो इन सब के कंपैरिजन में ये सबसे छोटी संख्या हो गई और ये वाली सबसे बड़ी संख्या हो गई, और ये सबसे बड़ी हुई तो ये इसका मान सबसे छोटा हो गया, ये सबसे छोटी हुई तो इसका मान सबसे बड़ा हो गया। तो करने को आप ऐसे गुणा भाग करके इसको कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, लेकिन हम क्या करेंगे, हम सीधी सी बात ये देखेंगे कि पहले अंतर निकालेंगे। देखिए अंतर देखिए सबका, इनका सात है तो इसका मतलब सबका, इनका भी अंतर सात है, यहां भी अंतर सात है और यहां भी अंतर सात है। तो आप ये समझ लीजिए जिसके अंदर की वैल्यू दोनों का योग सबसे बड़ा होगा वो सबसे छोटा होगा, और जहां पर योग सबसे छोटा होगा वो सबसे बड़ा होगा। यानी कि यहां पर सबसे बड़े की बात जब किए, सबसे बड़ा की बात किए तो सबसे बड़ा मान ये हो गया, और जबकि सबसे छोटे मान की बात किए छोटा तो हमारा हो गया। बात समझ में आ गई होगी, उम्मीद करते हैं। तो देखिए इसमें जब दो दो नंबर देंगे ऐड करके तो उसकी कंडीशन यही होती है, या तो योग बराबर होता है या तो अंतर बराबर होता है। बात समझ में आ गई। चलिए आइए आगे चलते हैं। चलिए कभी-कभी इस तरीके से सवाल आपसे पूछ लिया जाता है, जैसे आपसे कह दे root five, root five, root five and so on infinity तक। अब आपसे ये कह दिया जाए कि भैया बताइए इसका मान क्या होगा, तो इसका मान निकालने के लिए हम देखिए ऐसा करते हैं कि इसको हम x के बराबर मान लें। इसको हम x के बराबर जब मान लिए तो दोनों तरफ का जब वर्ग करेंगे तो आप देखो यहां पे x स्क्वायर हो गया और ये हो गया पांच root five root five root five and so on infinity तक। ये मान ऐसे हो गया, ऐसा लिख सकते हैं हम। तो अब देखिए अगर इसको हम हाथ से ढक लें तो आप ये देखो इस मान में और इस मान में कोई अंतर तो नहीं है।
आप ये समझें भैया, अगर समुद्र से एक लोटा पानी निकाल लिया जाए तो उसके जल स्तर में कोई अंतर तो आएगा नहीं। तो वही बातें यहाँ पर भी हैं कि ये पूरे मान से एक मान अगर एक पांच निकाल लें तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। इसका मतलब इसका मान आपका क्या है, यक्स हमने माना है, यानी कि यक्स स्क्वायर बराबर पांच यक्स हो गया, तो यक्स से यक्स कट गया, यक्स बराबर कितना आ गया, पांच। सीधे सीधे हम कह सकते हैं कि इसका मान जो होगा वो पांच होगा। चलिए आगे चलते हैं। इसका मतलब अगर अंदर कोई भी वैल्यू हो, ऐसे कह दें x root x root x and so on infinity तक, तो इसका जो मान होगा वो आपका होगा यक्स ही, कोई भी मान हो। जैसे हम कह दें root eleven root eleven root eleven and so on infinite तक, अगर अनंत तक गया तो इसका मान हम कह देंगे ग्यारह हो, सॉरी ग्यारह होगा। जैसे यहां हम कह दें root thirteen root thirteen and so on infinity तक, तो हम कह देंगे इसका मान तेरह होगा। हमें सॉल्व करने जाने की जरूरत नहीं है, देखते ही डायरेक्ट टिक करना है। बात समझ में आ रही है? देखेंगे और तुरंत टिक करेंगे, आंसर हो जाएगा। तो पहली बात तो यह हो गई कि अगर अनंत तक होगा तो उसका मान इस तरीके से होगा। अगली बात देखें, अगली बात देखिए, जैसे अगर यही मान, जैसे हम कह दें तीन रूट तीन रूट तीन, मान लीजिए इसी का मान पूछे कि इसका मान क्या होगा, तो एक बात देखिए, ये जो तीन है, जैसे हमने आपको बताया था, इस तरीके से अगर हो, जैसे यहां यम हो, यहां यन हो, यहां पी हो, यहां टू हो, तो हम इसके लिए कह सकते हैं कि ये बराबर हो जाएगा, मान लीजिए इसको कह सकते हैं कोटि यम एन पी यहां रूट टू, या इसको हम ये कह सकते हैं टू के power one by P power one by N power one by M, यानी कि हम ये कह सकते हैं टू के power one upon M into N into P, ये आपका मान कह सकते हैं भैया। बात समझ में आई? और इसी को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। बात समझ में आ रही? अब देखिए यही लिखना है, तो अब आप ये देखो, ये बात समझ में आ गई। अब इसको देखिए कैसे लिखना, यहां पर देखो ये तीन है तो तीन की कोट कितनी हो जाएगी, यहां दो, एक दो यहां, एक दो यहां, एक दो यहां, यानी कि दो दूनी चार दूनी आठ, यानी कि इसके घात एक बटे आठ हो गया। और दूसरा तीन देखिए ये दो बार करणी है तो दो दूनी चार हो गया, और ये तीन जो है इसके पास एक ही बार है तो ये दो हो गया। अब जब आधार बराबर हैं तो घात आपस में जुड़ जाएंगे, तो तीन के पावर एलसीएम आठ हो गया, ये एक हो गया, ये दो हो गया और ये चार हो गया, यानी कि तीन के पावर सात बटे आठ कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? या इसी को आप डायरेक्ट ये कर सकते हैं, अगर ये इस तरीके से हो, यहां पर हम कोई वेरिएबल मान के कर लेते हैं, जैसे root a root a root a, मान लीजिए ये एन टाइम तक हो, यानी कि एन बार हो, तो इसको डायरेक्ट कर सकते हैं a to the power, a to the power two power n minus one upon two power n कर सकते हैं, डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं जब दो दो हो। जैसे देखिए यहां पे तीन तीन बार है, देखिए यहां कोट एक दो तीन है, यानी कि दो पावर तीन माइनस वन अपान दो पावर तीन हो गया। तो अब आप ये देख लो भैया, दो पावर तीन का मान आठ हुआ, और ये देखिए दो पावर तीन, हाँ दो पावर तीन का मान आठ हुआ, आठ से एक गया सात हो गया, यानी कि तीन के पावर सात बटे आठ डायरेक्ट लिख देंगे। बात समझ में आ रही? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में सवाल पूछते हैं भैया। आप कोई भी एग्जाम उठा लीजिए, चाहे रेलवे का उठा लीजिए, एसएससी का उठा लीजिए, आप एसएससी के किसी भी एग्जाम का, सीपीओ हो, सीजीएल हो, टेन प्लस टू हो, एमटीएस हो, हर जगह पूछा जाता है। आप यूपी ट्रिपल एससी का एग्जाम हो, यूपीएसआई का एग्जाम हो, सारे एग्जामों में तो ध्यान देंगे तो आप ये आसानी से बिना सॉल्व किए डायरेक्ट आंसर टिक करके आएंगे। ठीक है, आइए देखते हैं आगे। ये हो गया। अगला देखिए, जैसे देखिए हम ऐसे लिख दें seven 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 seven, जैसे इसका मान पूछे तो अब कुछ करना नहीं है, सात लिख दो। ये देखिए एक दो तीन चार पांच, कितनी बार कर रही है, पांच बार, तो आप ये लिख दो दो पावर पांच माइनस एक बट्टे दो पावर पांच। आप सीधे सीधे लिख सकते हो दो पावर पांच का मान बत्तीस हुआ, बत्तीस से एक गया इकतीस, इकतीस बट्टे बत्तीस इसका आंसर हो जाएगा। बात समझ में आ गई। अब देखिए ये तो हो गया, अगली बात समझिए, इरेज कर रहे हैं भैया। चलिए अगला देखिए, अगला देखिए, अगर यही कोट बदल जाए, ये तीन हो जाए, यहां फाइव लिख देते हैं, तीन, यहां फाइव, ये भी तीन कर दें, यहां फाइव कर दें। अब इसका मान निकालना है तो अब देखिए वो जो two power n minus one upon two power n कर रहे थे वो यहां अप्लाई नहीं होगा। अब देखिए इससे बचने के लिए अब सीधे सीधे पहले सॉल्व करना सीख लीजिए, बाद में इसके लिए डायरेक्ट बताते हैं। ये पांच है तो अब एक बात देखो, इस पांच पर करणी कितनी बार है, तीन बार है, और सबकी कोटि तीन है, तो तीन तिरिक का नौ तिरिक सत्ताईस, यानी कि एक बट्टे सत्ताईस इसका मान। अब दूसरे पांच के लिए ये दो बार है तो एक बट्टे नौ हो गया, और तीसरे के लिए एक ही बार है तो पांच पावर एक बट्टे तीन हो गया। अब जब आधार इनके बराबर होंगे तो घात अपने आप बराबर, घात को ऐड कर लेंगे, आधार बराबर होंगे तो घात को जोड़ लेंगे। जैसे ये एक बट्टे तीन धन एक बट्टे नौ धन एक बट्टे सत्ताईस कर दिए। अब देखिए ये पांच पावर एलसीएम सत्ताईस हो गया, ये नौ हो गया, प्लस ये तीन हो गया, और यहां पर एक हो गया। बात समझ में आ गई। अब देखिए ये सीधे सीधे पांच पावर नौ तीन बारह एक तेरह बटे सत्ताईस हो गया। बात समझ में आ गई, ऐसे कर सकते। और दूसरा तरीका देखिए जो सबके लिए एप्लीकेबल होगा, दूसरा तरीका जो होगा वो सबके लिए एप्लीकेबल होगा। तो एक बात देखिए, दूसरे तरीके में क्या करेंगे, इसको यहीं रहने देते हैं। दूसरे को डायरेक्ट ऐसे करिए, जैसे पांच लिख दिए और पांच के पावर ये जितने कोटि हैं सबका मल्टीपल हर में लिख दीजिए। जैसे तीन तिरिक का नौ तिरिक सत्ताईस हो गया। एक बार इस तीन से भाग दीजिए, तीन नवा सत्ताईस, फिर इन दोनों का गुणनफल करके भाग दीजिए, तीन तिरिक का नौ, नौ से सत्ताईस में भाग दिए तीन आया, फिर इन तीन तिरिक का नौ तिरिक सत्ताईस से भाग देंगे तो एक आया। सीधे सीधे आंसर हो गया नौ तीन बारह एक तेरह बटे सत्ताईस। बात समझ में आ गई। ऐसा अब इसके लिए आप चाहें कोटि किसी का दो हो किसी का तीन हो, सबके लिए आप कर सकते हैं। जैसे देखिए एक एग्जाम्पल और देखिए, जैसे हमें कह दें सेवन सेवन, यहां पे कर दें जैसे ये तो अब देखिए, अब घबराने की जरूरत नहीं है, ये जो अंदर की वैल्यू है उसको सीधे सीधे लिखिए, अंदर की वैल्यू हर जगह के समान है। तो अब देखिए टोटल देखिए एक दो तीन चार है, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस तिया इक्यासी नीचे हो गया भाई, बात समझ में आ गई। अब तीन से भाग देंगे तो सत्ताईस आएगा, तीन त्रिका नौ से भाग देंगे नौ आएगा, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस से भाग देंगे तीन आएगा, और इक्यासी से भाग देंगे एक आएगा। ये देखिए आंसर हो गया आपका। सीधे सीधे ऐड कर दीजिए, तीन एक चार, नौ चार तेरह, तेरह में सत्ताईस ऐड किए, चालीस बटे इक्यासी आ गया। बात क्लियर भैया, बात समझ में आ रही होगी। यानी कि कोई भी नंबर हो, यहां पर कोटि कुछ भी हो, सबका आंसर हम बड़े आसानी से निकाल सकते हैं। अगला देखिए तो अगला एग्जाम्पल देखिए, जैसे हम कह दें पांच तीन कोटि पांच, फिर कह दें तीन कोटि पांच पांच, हम कहे भैया इसका मान बताइए क्या आएगा। तो देखिए फिर घबराने की जरूरत नहीं है, जो अंदर वैल्यू है लिख दिए पांच। चलिए ये दो है, ये तीन है, ये तीन है, ये दो है, ना समझ में आए तो जो कोटि है उन्हीं का आपस में मल्टीपल कर दीजिए, कर दिए मल्टीपल। अब देखिए मल्टीपल जैसे कर दिए, अब देखिए यहां पर कितना है, दो है, दो से जब भाग देंगे तो बचेगा तीन दूनी छह तिरिक अट्ठारह। अब देखिए दो तिहाई छह से भाग देंगे तो दो तिहाई छह बच गया। अब देखिए दो गुणे तीन गुणे तीन से भाग देंगे तो दो बच गया, फिर दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे दो से भाग देंगे तो एक बच गया। ये देखिए आंसर हो गया आपका। आंसर जो हुआ पांच पावर दो एक तीन छह तीन नौ अट्ठारह नौ सत्ताईस बटे आपका ये हो गया दो गुणे तीन गुणे दो गुणे तीन। बात समझ में आ रही? तो ये देखिए तीन तिरिका नौ तिरिक सत्ताईस, यानी कि जो ये आंसर हो आएगा पांच पावर तीन बटे चार आ गया। आप सॉल्व करेंगे तब भी मान आपका यही आएगा। बात समझ में आ रही? तो ये इस तरीके से इतने आसानी से ये सवाल को सॉल्व कर सकते हैं।